संकराचारे चौक यह वो जगह है जब लोकारपण हुआ तो यहीं पर प्रधान मंतरी ने संतों को, कासी जनों को और बुधिवान, बुधिजीवियों को संबोधित किया काशी विशुनाद धाम के लिए आज संकराचारे चौक ऐसी जगह बन गया है काशी विशुनाद धाम का जहां लोक दर्सन के लिए जब आते हैं तो लाइन लगाते हैं या फिर दर्सन करने के बाद आकर इस संकराचारे चौक पर बैठते हैं और बाबा के ध्यान में मगन होकर जो ध्वजा है उसको निहारते हैं ऐसा ही कुछ कासी तमिल संगमम में हो रहा है जो तमिल नाडू के जो ग्रूप आया हुआ है समूह आया हुआ है गोदावरी उसके लोग यहाँ पर संकराचारे चौक पर आए उनका दर्सन करने के बाद बाबा का दर्सन करने के बाद यहाँ पर संकराचारे चौक पर आए गजब का उत्सा है इन तमिलनाडू के लोगों में वो लगातार उद्धोस कर रहे हैं हरहर महादेव का और यहाँ पर जो कासी विशुनात धाम ट्रस्ट है उसने उनका अंगवस्तरम देकर स्वागत किया एक-एक सदस्य का और यहाँ पर स्वागत के बाद एक चर्चा की गई बाबा विशुनात धाम के बारे में उसके बाद उनों को गंगा दर्सन के लिए ले जाये गया जहां पर वो गंगा दर्सन करते हैं इसको देखा जाये तो संकराचार चौक गवाह बन रहा है उन पलों का जो काशी विश्वनाथ धाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है कूएं कि जो लोग आ रहे हैं वो बाबा के भक्त हैं और इसी संकराचारचोग पर आकर अपनी जो आराधना है उसकी जो अन्त जिसको कह सकते हैं या जो इसको कह सकते हैं कि समाप्ति की तरफ ले जाते हैं बाबा विश्वनाद के दर्सन करने को बादे के साथ डॉक्टर हरिकेश बादुर सिंग ओटम डीडी न्यूज संकराचायर चौक काशी विश्वनाद भाफित वालमस और आयोध्या में 22 जन्वरी को श्री रांद भाफित वालमस